गृह मंत्री अमित शाह ने डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य के साथ मिलकर प्लान बनाया कि अगर सीएम योगी को हटाना है तो उत्तर प्रदेश के उपचुनाव में 10 सीटों पर हारना होगा। इस हार का ठीकरा सीएम योगी के सिर पर फोड़ेंगे और कुर्सी चली जाएगी। इसीलिए परसों नड्डा के साथ मीटिंग करके गए केशव प्रसाद मौर्य को आनन फानन में अचानक कल दिल्ली तलब कर लिया गया। आधी रात मीटिंग हुई है और इस मीटिंग से जैसे ही सूत्रों के हवाले से खबर निकलकर सामने आई और इस प्लान की भनक सीएम योगी आदित्यनाथ को लगी, उत्तर प्रदेश में बवाल मच गया है। आपको बता दें कि सीएम योगी आदित्यनाथ ने आनन फानन में यूपी कैबिनेट की मीटिंग बुलाई है और इस मीटिंग में दोनों डिप्टी सीएम को बाहर कर दिया गया है। और इतना ही नहीं है, राजभवन पहुंच गए हैं सीएम योगी आदित्यनाथ और राज्यपाल से भी मिलने का समय मांगा है। तो पहले ही कह दिया गया था कि ये सीएम योगी आदित्यनाथ हैं, वसुंधरा राजे या फिर कि शिवराज सिंह चौहान नहीं। अब आप देख सकते हैं कि योगी से पंगा लेना बीजेपी आला कमान को कितना भारी पड़ता हुआ नजर आ रहा है। तो योगी आदित्यनाथ ने कैसे गृह मंत्री अमित शाह को डायरेक्ट खुली चुनौती दी है, आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले BIG BREAKING दिखाते हैं। खबर आप देखिए जनसत्ता की। देखिए इसमें लिखा हुआ है कि तीन मंत्रियों के जिम्मे एक सीट, दोनों डिप्टी सीएम को नहीं मिली जगह। विधानसभा उपचुनाव के लिए सीएम योगी ने बनाई टीम थर्टी। तो टीम थर्टी बनाई गई है। जो दस सीटों पर उपचुनाव होने वाले हैं उसके लिए इस टीम थर्टी में डिप्टी सीएम को ही जगह नहीं दी गई है। मंत्रियों को जिम्मा सौंपा गया है और हाई लेवल मीटिंग की गई है और इस मीटिंग में दोनों डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य और BrijeshPathak को बाहर कर दिया गया है। खबर में देखिए आगे लिखा भी हुआ है। देखिए खबर में लिखा है कि उत्तर प्रदेश में बीजेपी में काफी टकराव की स्थिति है। संगठन और सरकार के बीच टकराव का संकेत यूपी के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने पार्टी की प्रदेश कार्य समिति की बैठक में ही दे दिया था। इन सबके बीच आज राजधानी में लखनऊ में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अपनी कैबिनेट की अहम मीटिंग बुलाई है, जिसमें उन्होंने यूपी की दस सीटों पर होने वाले विधानसभा उपचुनावों को लेकर एक टीम भी बना दी है। खास बात यह है, ध्यान से सुनिएगा, खास बात यह है कि उस टीम में डिप्टी सीएम BrijeshPathak या केशव प्रसाद मौर्य को कोई जगह नहीं दी गई है। तो केशव प्रसाद मौर्य दिल्ली में मीटिंग पर मीटिंग खेलते रह गए, लखनऊ में फील्डिंग सेट करते रह गए, विधायकों से मुलाकात रह गए करते रह गए, बड़े-बड़े मंत्रियों से मुलाकात करते रह गए। लेकिन आप देख सकते हैं कि किस तरीके से सीएम योगी ने एक ही झटके में पूरा का पूरा खेल ही पलट दिया है।
केशव प्रसाद मौर्य, जिन्होंने कार्य समिति की बैठक में मंच से खड़े होकर सीएम योगी को खुला चैलेंज किया, अब ये चैलेंज सीएम योगी ने एक्सेप्ट कर लिया है। एक तरफ दिल्ली में आधी रात तक मीटिंग चल रही है, दूसरी तरफ आज उत्तर प्रदेश में मीटिंग बुलाई गई है, लखनऊ में मीटिंग बुलाई गई है और इस मीटिंग में जो फैसला लिया गया है ये अपने आप में बहुत बड़ा फैसला है, क्योंकि लोकसभा चुनावों के बाद उत्तर प्रदेश में 10 सीटों पर उपचुनाव होने वाले हैं और इसके पहले के उपचुनाव में भारतीय जनता पार्टी किस तरीके से दो ही सीटें जीत पाई आप अच्छे से जानते हैं। ऐसे में बीजेपी की हालत पहले से ही खराब है और तो और अब सीएम योगी ने भी खुली बगावत कर दी है। एक तरफ जहां मीटिंग हुई है, वहीं दूसरी तरफ राजभवन पहुंच गए सीएम योगी आदित्यनाथ। देखिए खबर इंडिया टीवी की, इसमें लिखा भी हुआ है कि आज शाम राज्यपाल से मिलेंगे सीएम योगी आदित्यनाथ, जाने आखिर क्यों हो रही है ये मुलाकात। तो राज्यपाल से मिलने का समय मांगा गया है और इस मीटिंग को लेकर दावा यह किया जा रहा है कि सीएम योगी इस टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं कि आखिर क्यों उत्तर प्रदेश का पावर सेंटर दिल्ली में बनाया जा रहा है। मीटिंग उत्तर प्रदेश की हो रही है, सीएम योगी आदित्यनाथ को नहीं बुलाया जा रहा है, बल्कि डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य पहुंच रहे हैं। आपको बता दें कि केशव प्रसाद मौर्य योगी आदित्यनाथ की मीटिंग में नहीं पहुंचते हैं, लेकिन हाँ दिल्ली में मीटिंग बुलाई जाती है तो भागे भागे पहुंच जाते हैं। ऐसे में केशव प्रसाद मौर्य क्या कर रहे हैं, सीएम योगी आदित्यनाथ को साफ दिखाई दे रहा है। और तो और ये अब खुलकर सामने तब आ गया है जब कार्य समिति की मीटिंग में, कार्य समिति की बैठक में केशव प्रसाद मौर्य ने भरे मन से खड़े होकर कह दिया कि संगठन सरकार से बड़ा होता है। तो केशव प्रसाद मौर्य ने खेल किया है और अब इस खेल को सीएम योगी आदित्यनाथ ने पलट कर रख दिया है। तो फिलहाल क्या तैयारी की गई थी बीजेपी आला कमान की तरफ से? वरिष्ठ पत्रकार हैं श्रवण गर्ग, हमारे चैनल से बातचीत के दौरान उन्होंने बड़ा खुलासा किया है। क्या कहना है, बयान सुनिए।
अगर केंद्र तय कर ले कि बाबा को हटाना ही है और हार का ठीकरा फोड़ना है, तो कई बार ये भी होता है कि कुछ सीटें जानबूझ करके भी हारी जाती हैं या अपने ही कैंडिडेट्स को हराया जाता है। मतलब किसी बड़ी उपलब्धि के लिए छोटी चीज़ों का त्याग किया जाता है। मतलब ये राजनीति में होता है कि बीजेपी का आला कमान, मतलब बाबा तो कोशिश करें दस सीटें जीतने की, पर दिल्ली की रुचि उतनी नहीं हो कि वो पूरा जोर लगाए।
तो सुना आपने, ये जाने माने वरिष्ठ पत्रकार श्रवण गर्ग हैं। इन्होंने हमारे चैनल से बातचीत के दौरान बड़ा खुलासा करते हुए कहा कि अगर केंद्र ये तय कर ले कि किसी को हटाना है तो वो हटाकर ही दम लेता है। हो सकता है कि ये आने वाले उत्तर प्रदेश के 10 सीटों के उपचुनावों में अच्छा प्रदर्शन ना करें और अपने हाथ पीछे खींच लें, जिससे ये लोग उपचुनाव हार कर योगी को उनकी कुर्सी से हटा सकते हैं और बड़ी उपलब्धि के लिए छोटे मोटे त्याग किए जा सकते हैं और ये राजनीति में होता है। तो क्या राजनीति चल रही है, क्या गेम प्लान चल रहा है, ये सीएम योगी आदित्यनाथ अच्छे से समझते हैं। इसीलिए आप समझ सकते हैं कि जब से रविवार को कार्य समिति की बैठक हुई है लखनऊ में, तब से ताबड़तोड़ एक्शन लिए जा रहे हैं। जहां एक तरफ केशव प्रसाद मौर्य कल भागे भागे दिल्ली में मीटिंग करने के लिए पहुंचे हैं, आज YogiAdityanath ने कैबिनेट की मीटिंग बुलाकर पूरा का पूरा खेल ही पलट कर रख दिया है। अब आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से सीएम योगी आदित्यनाथ ने एक तरीके से गृह मंत्री अमित शाह को खुला चैलेंज किया है, क्योंकि डिप्टी सीएम हैं उत्तर प्रदेश के BrijeshPathak और केशव प्रसाद मौर्य, उन्हें जो टीम थर्टी उपचुनाव की बनाई गई है उससे बाहर कर देना कोई छोटी बात नहीं है। और इतना ही नहीं है, सीएम योगी ने यह पहला फैसला नहीं लिया है। 2024 लोकसभा चुनाव के बाद सीएम योगी ने वो कर दिखाया है जिसके बाद से बीजेपी आला कमान को ये अच्छे से समझ में आ गया है कि YogiAdityanath फुल फॉर्म में आ गए हैं। आप खबर जानते हैं, एक बार फिर से दिखा देती हूं। खबर आप देखिए द प्रिंट की, इसमें लिखा भी हुआ है कि केंद्र के विश्वस्त डीएस मिश्रा को चौथे सेवा विस्तार से इनकार, योगी के करीबी हुए हैं मुख्य सचिव नियुक्त। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से सीएम योगी आदित्यनाथ ताबड़तोड़ एक्शन पर एक्शन ले रहे हैं। पहले मुख्य सचिव को हटा दिया और अब डिप्टी सीएम को हटा दिया है। मुख्य सचिव का फैसला आप अच्छे से जानते हैं कि किस तरीके से अपने आप में बहुत बड़ा फैसला है। उत्तर प्रदेश में मुख्य सचिव का पद सबसे बड़ा पद होता है, लेकिन यहां पर भी केंद्र के विश्वस्त को हटाया गया और YogiAdityanath ने अपने करीबी मनोज कुमार सिंह को नियुक्त कर दिया है। तो YogiAdityanath फुल एक्टिव हैं, जहां एक तरफ केशव प्रसाद मौर्य मुलाकात कर रहे हैं, ट्वीट कर रहे हैं, बयान दे रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ YogiAdityanath एक्शन ले रहे हैं। आज ही के दिन मैं आपको बता दूं कि केशव प्रसाद मौर्य के ऑफिस की तरफ से एक ट्वीट किया गया है और ट्वीट में देखिए लिखा भी हुआ है कि संगठन सरकार से बड़ा है, कार्यकर्ता का दर्द मेरा दर्द है, संगठन से बड़ा कोई कार्यकर्ता है ही नहीं, गौरव है। तो जहां एक तरफ सीएम योगी आदित्यनाथ का कहना है कि कोई कार्यकर्ता बैकफुट पर ना आए, वहीं दूसरी तरफ केशव प्रसाद मौर्य कार्यकर्ता को ही गौरव बता रहे हैं। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि कौन ये साबित कर पाता है कि भारतीय जनता पार्टी का कौन कितना बड़ा कार्यकर्ता है। यहां पर गौर करने वाली बात यह है कि सीएम योगी आदित्यनाथ के पास कुछ भी ऐसा नहीं है जिसको खोने से उन्हें डर लगता हो, जबकि प्रधानमंत्री NarendraModi के पास काफी कुछ ऐसा है जिनको खोने से उन्हें डर लगता है। तो एक तरफ आप देख सकते हैं कि योगी निडर हैं और पीएम मोदी को डर है और खौफ कितना है कुर्सी जाने का ये किसी से छुपा हुआ नहीं है। अब टक्कर हो गई है और इस टक्कर में कमान अगर किसी ने संभाली है तो वो है गृह मंत्री अमित शाह।
अब ऐसे में ये देखना दिलचस्प होगा कि कौन जीतता है, शाह वर्सेस योगी में कौन आगे निकलता है। तो योगी तो एक्शन ले रहे हैं, अमित शाह मीटिंग कर रहे हैं और केशव प्रसाद मौर्य बयान दे रहे हैं। तो फिलहाल इस पूरी खबर पर, योगी के एक्शन पर, मीटिंग बुलाने पर, राजभवन जाने पर आपको क्या लगता है, उत्तर प्रदेश में क्या कुछ बड़ा करने की तैयारी है? इस सवाल के जवाब में इस पूरी खबर पर आपकी जो भी राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, सब्सक्राइबर बटन दबाएं, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज्वाइन करें। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।